Radhe Radhe friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. देखिए आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनाएंगे। आप देख सकते हो ये ड्रेस कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है ना। हमने ये ड्रेस कॉटन के फैब्रिक से बनाई है और बचे हुए कपड़ों से बनाई है। कई सारे कपड़े बचे हुए थे तो उनको जोड़कर हमने ये प्यारी सी ड्रेस बनाई है। इसके साथ ही साथ इसकी चोली भी देखिए कितनी डिज़ाइनर है ना। इसमें हमने यहाँ पर पॉम पॉम लगाया हुआ है। इसका लुक भी बहुत ही खूबसूरत आ रहा है। इसमें हमने बुकरम नहीं लगाया है, हमने बिना बुकरम के ये ड्रेस बनाई है जो कि लड्डू गोपाल जी पे बहुत ही खूबसूरत लगती है। ये ड्रेस बनाना बहुत आसान है, मैंने बहुत सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है। इसके साथ ही साथ मैंने हर नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए मेज़रमेंट भी बताया है, तो प्लीज़ वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आपको ये ड्रेस बनाने में बहुत आसानी होगी। अगर आप इस ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर मुझसे कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये खूबसूरत सी ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देखिए ये ड्रेस आज हम बचे हुए कपड़ों से बना रहे हैं। बहुत बारी हमारे पास बहुत सारे कपड़े बच जाते हैं जिनका कोई यूज़ भी नहीं होता है, तो देखिए इस तरीके से पीसेस में छोटे-छोटे से कपड़े बच गए थे, इससे आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनाएंगे। देखिए ये ड्रेस हम सात नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए बना रहे हैं। तो ये जो हमने चार पीसेस कट किए हैं ना, इसकी यहाँ से यहाँ तक की जो हमने लंबाई रखी है वो हमने फिफ्टीन इंचेस रखी है और इसकी जो हमने ये चौड़ाई रखी है ये हमने साढ़े छः इंच यानी कि सिक्स एंड हाफ इंचेस रखी है। अगर आप इसे बड़े नंबर के यानी कि सात नंबर से बड़े लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो देखिए इसकी जो हमने यहाँ से यहाँ तक की लंबाई रखी है ना पंद्रह इंच की, सारे पीसेस की हमने पंद्रह इंच की लंबाई जो रखी है उसमें आपको एक एक इंच ऐड करते जाना है और इसकी जो हमने ये चौड़ाई रखी है इसमें आपको आधा आधा इंच ऐड कर देना है। और अगर आप इसे छोटे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो हमें हमने ये जो चार पीसेस कट किए हैं हमें हर पीस में से एक एक इंच की लंबाई कम कर देनी है और इसकी जो चौड़ाई है इसमें से आपको आधा आधा इंच कम कर देना है। यानी कि जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर बढ़ता जाएगा हमें लंबाई में एक एक इंच ऐड करते जाना है और चौड़ाई में आधा आधा इंच ऐड करते जाना है। और जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर घटता जाएगा हमें लंबाई में से एक एक इंच घटाते जाना है और चौड़ाई में से भी आधा आधा इंच घटाते जाना है। अब चलिए हम सारे पीसेस को पहले आपस में जॉइंट कर लेते हैं। हमने देखिए सारे पीसेस को आपस में जॉइंट कर लिया है। अब हमें इसको इस तरीके से रखना है। देखिए हमें यहाँ ऊपर की तरफ से वन इंच पर मार्किंग करनी है।
और यहाँ नीचे की तरफ से हमें टू एंड हाफ इंच यानी कि ढाई इंच पर मार्किंग करनी है इस तरीके से। अब यहाँ ऊपर की तरफ से हमें फिर से ढाई इंच यानी कि टू एंड हाफ इंचेस पर मार्किंग कर लेनी है और यहाँ नीचे की तरफ से हमें फिर से टू एंड हाफ इंच ढाई इंच पर यानी कि मार्किंग कर लेनी है। ऐसे ही ऊपर और नीचे दोनों तरफ से हमें ढाई ढाई इंच पर मार्किंग कर लेनी है इस तरीके से। शुरू में हमने एक इंच पर मार्किंग की क्योंकि हमें तिरछी लाइन बनानी थी ना। देखिए इस तरीके से मैं आपको लाइन ड्रॉ करके बताती हूँ। इस तरीके से हमें तिरछी लाइन ड्रॉ करनी थी, इसीलिए हमने पहले एक इंच पर मार्किंग की और नीचे से हमने ढाई इंच पर मार्किंग की। उसके बाद हमें ढाई ढाई इंच पर और ऊपर और नीचे दोनों तरफ से मार्किंग करते जाना है। ऐसे देखिए मार्किंग करने के बाद हमने अब ये पतली वाली लेस ले ली है सिल्वर कलर की, जो कि मार्केट में इजीली मिल जाती है। इसको हमें देखिए यहाँ पर रखना है इस तरीके से और यहाँ से यहाँ तक ऐसे तिरछी लाइन में लगा लेना है इस तरीके से। देखिए हम यहाँ मार्किंग पर लगाएंगे और यहाँ पर लगाएंगे। ऐसे हमें सिलाई करते हुए इसको लगा लेना है। इसी तरीके से हमें ढाई ढाई इंच पर मार्किंग करते हुए इसको पूरे कपड़े पर लगा लेना है। अब हमें नीचे की तरफ से इसको डबल फोल्ड करना है। तो पहले हम देखिए इसको ऐसे पलट लेते हैं। इसको हम एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर एक बार और फोल्ड कर लेंगे। ऐसे डबल फोल्ड करते हुए हम इस पर नीचे की तरफ से सिलाई लगा लेंगे। नीचे से डबल फोल्ड करके सिलाई लगाने के साथ ही साथ हमने देखिए दोनों कॉर्नर्स पे भी डबल फोल्ड करके सिलाई लगा ली है। अब हमें इसमें प्लेट्स डालना है, तो हमें इसको इस तरीके से रखना है और बिल्कुल पास पास में पतले पतले से प्लेट्स डालते हुए एक के ऊपर एक इस तरीके से ऐसे प्लेट्स डालते हुए हमें यहाँ ऊपर की तरफ से सिलाई लगा लेनी है। यहाँ पर सिलाई लगाते हुए इसकी जो हमें टोटल चौड़ाई रखनी है वो हमें साढ़े छः इंच यानी कि सिक्स एंड हाफ इंचेस रखनी है। देखिए हमारे लड्डू गोपाल जी के कमर का मेज़रमेंट भी साढ़े छः इंच है, इसीलिए हम यहाँ पर प्लेट्स डालते हुए जो सिलाई लगाएंगे इसकी चौड़ाई भी साढ़े छः इंच रखेंगे। ये जो मेज़रमेंट है साढ़े छः इंच के कमर का, ये मेरे लड्डू गोपाल जी के कमर के हिसाब से है। तो आप चाहें तो अपने लड्डू गोपाल जी के कमर का मेज़रमेंट कर सकते हैं, फिर जो भी साइज़ आता है उसके हिसाब से आप इसकी चौड़ाई रख सकते हैं। चारों तरफ से हमने बिल्कुल पास पास में प्लेट्स डालते हुए देखिए कमर पर सिलाई भी लगा ली है। अब हमें यहाँ नीचे की तरफ से इसको ऐसे अच्छे से सेट करते हुए एक के ऊपर एक इस तरीके से, और यहाँ से भी एक सिलाई लगा लेनी है। हमने नीचे की तरफ से देखिए इसको सेट करते हुए इस पर सिलाई भी लगा ली है। पहले ये पूरा सर्कल में था ना, अब देखिए ये हाफ सर्कल बन गया है। इसको जब हम लड्डू गोपाल जी को पहनाएंगे तो देखिए ये इस तरीके से खड़ा हो जाएगा, बिल्कुल गाउन का लुक आएगा। अब हमने ये मल्टी कलर लेस ले लिया है। ये जो हमने नीचे की तरफ से सिलाई लगाई है ना, इस पर हमें इसको रखना है इस तरीके से और ऐसे लगाते हुए यहाँ से यहाँ तक लगा लेना है।
अब हमने देखिए फिर से एक और लेस ली है मल्टी कलर की। ये जो हमने लेस लगाई है ना, हमें इसको यहाँ पर रखना है इस तरीके से और यहाँ से लेकर यहाँ तक लगा लेना है, जिससे कि इस ड्रेस का जो बॉर्डर है ना वो चौड़ा हो जाएगा और बहुत ही खूबसूरत लुक आएगा। अब हमने येलो कलर के कॉटन के फैब्रिक में से एक पीस कट कर लिया है। इसकी हमने ये जो टोटल लंबाई रखी है वो हमने 18 इंचेस यानी कि 18 इंच रखी है और इसकी जो हमने ये चौड़ाई रखी है ना वो हमने डेढ़ इंच यानी कि वन एंड हाफ इंचेस रखी है। अब इधर की तरफ से हमें देखिए थोड़ा कपड़ा छोड़ देना है और फिर यहाँ से यहाँ तक इसको सिलाई लगाकर बीच में से जॉइंट कर लेना है और दोनों तरफ से हम एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ देंगे। अब हमें इसको पलट लेना है पीछे की तरफ से और इसको देखिए यहाँ से ऐसे रखना है। नीचे की तरफ से हम एक बार फोल्ड करेंगे और यहाँ ऊपर की तरफ से एक बार फोल्ड करेंगे और फिर बीच से एक बार फोल्ड करते हुए इसको देखिए ये जो हमने प्लेट्स डाली है इसके ऊपर रखते हुए इस तरीके से फोल्ड करके इस पर हम सिलाई लगा लेंगे, जिससे कि हमारी बेल्ट बन जाएगी। देखिए आगे की तरफ से इसका लुक इस तरीके से आ जाएगा। हमने देखिए यहाँ पर बेल्ट भी लगा लिया है। अब हम लड्डू गोपाल जी के लिए चोली बनाएंगे। चोली बनाने के लिए हमने येलो कलर के कॉटन के फैब्रिक में से एक पीस कट कर लिया है। इसकी जो हमने लंबाई रखी है वो हमने साढ़े आठ इंच यानी कि एट एंड हाफ इंचेस रखी है और इसकी जो हमने ये चौड़ाई रखी है वो हमने एट इंचेस यानी कि आठ इंच रखी है। इसको जब हम बीच से फोल्ड कर देंगे तो इसकी जो चौड़ाई हो जाएगी वो फोर इंचेस हो जाएगी। देखिए ये जो मेज़रमेंट है वो सात नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए है। अगर आप इससे बड़े नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो लंबाई और चौड़ाई दोनों में आपको आधा आधा इंच बढ़ाते जाना है। और अगर आप इसे छोटे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो लंबाई और चौड़ाई दोनों में से आपको आधा आधा इंच घटाते जाना है। हमने थोड़ा ज़्यादा कपड़ा कट किया है क्योंकि जब हम इसको कट करेंगे फिर सिलाई लगाएंगे पलटेंगे तो हमें पलटने में बहुत ही आसानी होती है। अगर हम कम कपड़ा कट करते हैं तो पलटने में बहुत दिक्कत आती है और फिनिशिंग भी अच्छी नहीं आती है, तो इसीलिए हमने थोड़ा ज़्यादा कपड़ा कट किया है। जब हम इसको सिलाई लगा लेंगे तो देखिएगा इसका शेप बिल्कुल परफेक्ट आएगा। देखिए ये इस तरीके से है। हमें इसको बीच से एक बार ऐसे फोल्ड कर लेना है, फिर हम इसको एक बार ऐसे फोल्ड कर लेंगे। अब हमें इसको एक बार और ऐसे फोल्ड कर लेना है। इधर की तरफ से देखिए फोल्डेड वाली साइड है और इधर की तरफ से ओपन वाली साइड है। ये जो फोल्डेड वाली साइड है इधर से हमें नेक की कटिंग करनी है। हमें बहुत छोटा सा नेक कट करना है क्योंकि जब हम इस पर सिलाई लगाएंगे ना तो वो सही शेप में आ जाएगा। अब यहाँ नीचे की तरफ से हमें वन एंड हाफ इंचेस पर मार्किंग कर लेनी है और यहाँ ऊपर की तरफ से हमें कॉर्नर पे मार्किंग करनी है। इसको अब हम ऐसे गोलाई देंगे और ये शेप ले आकर यहाँ पर देखिए मिला लेंगे। अब हम इसको इसी शेप में कट कर लेंगे। ओपन करने के बाद देखिए इसका शेप ऐसे आएगा। अब हम इसको फिर से बीच में से फोल्ड कर लेंगे बिल्कुल बराबर करते हुए। अब देखिए हमने ये जो नेक की कटिंग की है यहाँ से हमें ऐसे गोलाई देते हुए एक शेप ड्रॉ कर लेना है और इसको यहाँ पर लाकर मिला लेना है।
अब हम इसको इसी शेप में कट करेंगे। ओपन करने के बाद देखिए इसका शेप कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब हमें यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलाई लगानी है। इसके साथ ही साथ हम देखिए यहाँ से सिलाई लगाते हुए ऐसे गले के चारों तरफ से सिलाई लगाते हुए यहाँ तक सिलाई लगा लेंगे। ऊपर और नीचे दोनों साइड से हमें इसको खुला ही छोड़ देना है। सिलाई लगाने के बाद अब हमने जो सिलाई लगाई है यहाँ पर हमें छोटे-छोटे से कट्स लगा लेने हैं, जिससे कि इसको पलटने में भी आसानी होगी और फिनिशिंग भी अच्छी आएगी। हमें ध्यान देना है सिलाई नहीं कट करनी है हमें, उसके पहले ही हमें चारों तरफ से छोटे-छोटे से कट्स लगा लेने हैं। कट्स लगाने के बाद अब हमें इसको पलट कर सीधा कर लेना है। पलटने के बाद अब हमें यहाँ से लेकर यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक इस पर सिलाई लगा लेनी है, जिससे कि ये अच्छे से बैठ जाएगा और इसमें फिनिशिंग आएगी। अब हमने डोरी के दो पीसेस कट कर लिया है गोल्डन कलर के छः छः इंच के। एक पीस को देखिए हमें यहाँ पर रखते हुए और इस पर जॉइंट कर लेना है और दूसरे पीस को हमें यहाँ पर ठीक इसके सामने की तरफ यहाँ से रखते हुए जॉइंट कर लेना है। अब एक साइड से यानी कि इधर की तरफ से हमें इसको पीछे की तरफ ऐसे डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है और यहाँ नीचे की तरफ से हमने देखिए फिर से डोरी का एक पीस कट कर लिया है। इस पर हमें यहाँ पर डोरी रखनी है और सिर्फ एक बार ऐसे फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगाकर डोरी लगा लेनी है। हमें सिर्फ आगे की तरफ से डोरी लगानी है, पीछे वाली जो साइड है इसको हमें डबल फोल्ड करके ऐसे सिलाई लगानी है। अब हमने फिर से ये वाली लेस ले लिया है जो कि हमने ड्रेस में भी लगाई थी। इसको हमें यहाँ से रखना है और ऐसे लगाते हुए देखिए गले के चारों तरफ से यहाँ तक लगा लेना है। अब हमने देखिए दो पॉम-पॉम ले लिए हैं। ये रेडीमेड पॉम-पॉम है जो बाज़ार में इजीली मिल जाता है, या फिर आप इसको घर पर भी बना सकते हैं। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड कर रखा है पॉम-पॉम बनाने के लिए, तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो हमने डोरी लगाई थी ना, तो एक पॉम-पॉम हमें इस पर लगा लेना है और दूसरा पॉम-पॉम हमें इस पर लगा लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.